नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। बिहार का घटनाक्रम हम सबके सामने है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar भले ही इस घटनाक्रम पर अब कुछ कुछ भी अब तक नहीं बोले हो, लेकिन जिस प्रकार से पहली बार जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता नीरज कुमार का बयान आया है और सीधा सीधा हमला नीरज कुमार ने राष्ट्रीय जनता दल के प्रथम परिवार की तरफ किया है, उससे अब साफ जाहिर हो जाता है कि कम से कम आज की परिस्थितियों में कोई करिश्मा ही बिहार के महागठबंधन को, यानी बिहार में इंडिया गठबंधन के मौजूदा स्वरूप को बचा सकता है। लेकिन सवाल यह है कि जब करीब करीब ये तय हो चुका है कि बिहार में महागठबंधन टूट गया है और अब nitish kumar आज देर रात या कल सुबह इस्तीफा देकर कल शाम तक दोबारा शपथ ले सकते हैं या राष्ट्रीय जनता दल के मंत्रियों को सरकार से बर्खास्त कर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को मंत्री पद की शपथ दिला सकते हैं, तो इस परिस्थिति में जो सबसे बड़ा खतरा है, राजनीतिक खतरा, अस्तित्व का खतरा, वो जनता दल यूनाइटेड को तो है ही, उससे भी ज्यादा खतरा nitish kumar के पॉलिटिकल करियर को है। कहीं nitish kumar बहुत बड़े धोखे का शिकार होने तो नहीं जा रहे, कहीं nitish kumar के राजनीति के, जिन्हें राजनीति का चाणक्य कहा जाता है, वो एक बार किसी ऐसे दुष्चक्र में फंसने की तैयारी तो नहीं कर रहे जिससे वो अब तक अनजान है। 2020 का विधानसभा चुनाव सबको याद होगा। उस विधानसभा चुनाव में किस तरह से लोक जनशक्ति पार्टी के कैंडिडेट, और वो कैंडिडेट ज्यादातर भाजपा के लोग थे, और जनता दल यूनाइटेड की सीटों पर जब चुनाव लड़ रहे थे, भाजपा के खिलाफ इक्का दुक्का सीटों पर ही चुनाव लड़ रहे थे, उस दौर में लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान पूरे बिहार में कह रहे थे कि वो नरेंद्र मोदी के हनुमान हैं और nitish kumar को सत्ता से हटाना चाहते हैं। लेकिन उसके बाद की जो परिस्थितियां बनी, जब जनता दल यूनाइटेड सीधे सीधे 43 विधानसभा सीटों पर आ गई, तो nitish kumar का बयान आया कि हम तो ये चुनाव में पहचान ही नहीं पाए कि कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन है। तो क्या आज की तारीख में भी nitish kumar दोस्त और दुश्मन की पहचान नहीं कर पा रहे हैं? क्या राष्ट्रीय जनता दल के साथ परिस्थितियों को रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए क्या सरकार को नहीं चलाया जा सकता था? मोटे तौर पर चार खतरे, चार आसन्न खतरे nitish kumar की सरकार के लिए, उनकी राजनीतिक सेहत के लिए दिखाई दे रहे हैं, और इनमें से एक भी खेला nitish kumar के साथ हो गया तो nitish kumar का पॉलिटिकल करियर चौपट हो सकता है। और जिन चार खतरों की बात मैं कह रहा हूं, उसमें चौथा खतरा तो ऐसा है जिसमें न nitish kumar की राजनीति बचेगी और न ही जनता दल यूनाइटेड की राजनीति बचेगी और न ही राष्ट्रीय जनता दल की राजनीति बचेगी। राष्ट्रीय जनता दल की थोड़ी बहुत सियासत बच जाएगी विपक्षी दल के तौर पर, लेकिन उस खतरे से दो चार उसे भी होना पड़ेगा। लेकिन मूल रूप से जो खतरा है वो nitish kumar को है। क्या है वो चार खतरे? आइए आज आपको मैं चारों खतरों के बारे में बताता हूं।
खतरा नंबर एक, खतरा नंबर एक यह है कि nitish kumar की इमेज का बटाधार हो रहा है। nitish kumar की इमेज इस देश में एक नीट एंड क्लीन लीडर की रही है। nitish kumar की इमेज इस देश में ऐसी रही है जो भ्रष्टाचार और परिवारवाद से कोसों दूर है। nitish kumar की इमेज इस देश में ये रही है कि वो कभी जनता के मुद्दों को छोड़ करके आलतू फालतू मुद्दों पर राजनीति नहीं करते। ध्यान दीजिए, nitish kumar ने उस दौर में बिहार की राजनीति को भारतीय जनता पार्टी से दूर रखा जब सांप्रदायिकता की एंट्री पूरे देश के दूसरे राज्यों में हो गई थी, लेकिन भाजपा के साथ रहने के बावजूद बिहार में सांप्रदायिकता की एंट्री नहीं होने दी। और सामाजिक न्याय की राजनीति करने के बावजूद जातीय विद्वेष को बिहार में पनपने नहीं दिया। यह बहुत बड़ी खूबसूरती nitish kumar की है, उनकी राजनीति के तरीके की बहुत बड़ी खूबसूरती है। लेकिन अब ये खूबसूरती आज की तारीख में जो कहा जा रहा है कि कल किसी भी समय बिहार में सत्ता परिवर्तन हो सकता है और नौवीं बार nitish kumar मुख्यमंत्री पद के शपथ लेंगे, तो उस परिस्थिति में यह मुख्यमंत्री पद nitish kumar के लिए 15-20 दिन या केवल एक महीने का भी हो सकता है और उनका सियासी करियर खत्म हो सकता है। जो लोग इस देश में नरेंद्र मोदी के विकल्प के तौर पर nitish kumar को देख रहे थे, अब वो विकल्प कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर अपने राजनीतिक अवसान की तरफ बढ़ रहा है, नरेंद्र मोदी की तीसरी ताजपोशी की तरफ बढ़ रहा है और ताजपोशी करवाने के लिए ऐतिहासिक निंदा के शिकार nitish kumar हो सकते हैं। इस देश के अंदर ऐतिहासिक निंदा बहुत कम लोगों के की हुई है। तमाम उपलब्धियां दरकिनार कर दी जाती है जब आप कोई, जब कोई व्यक्ति ऐतिहासिक निंदा की तरफ बढ़ता है। पीवी नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री थे, तमाम उपलब्धियां, उदारीकरण, भूमंडलीकरण की तमाम उपलब्धियां, पंजाब को शांत करने की तमाम उपलब्धियां, एक बड़े उपभोक्ता बाजार में तब्दील करने का जो क्रेडिट इस देश से नरसिम्हा राव को मिलना चाहिए था, दरअसल उस क्रेडिट की बजाय लोग नरसिम्हा राव को याद करते हैं कि उनके ढीले ढाले प्रशासन की वजह से बाबरी ढांचा, बाबरी विध्वंस जैसी घृणित घटना इस देश में हो गई। तो इतिहास nitish kumar की उपलब्धियों को याद करने की बजाय nitish kumar को एक ऐसे नेता के तौर पर याद करेगा जो इस देश में एक ऐसे दौर में जब संविधान के ऊपर खतरा हो, एक ऐसे दौर में जब लोकतांत्रिक मूल्यों के ऊपर खतरा हो, और इन सब खतरे से निजात दिलाने के लिए जो पहल करने की जरूरत थी वो पहल nitish kumar ने की थी। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन ये क्या, पहल करने वाला व्यक्ति खुद ही उसी पाले में जाकर के बैठ जाए जिसके खिलाफ उसने एक पूरे देश में माहौल बनाया।
ये खतरा है इमेज का। दूसरा खतरा nitish kumar के सामने क्या है कि जिस पाले में वो जा रहे हैं उस पाले में एक बेहद साधारण बहुमत के साथ वो सरकार चलाने की तरफ अग्रसर है। 122 पर बहुमत का आंकड़ा होता है 243 सदस्यों की विधानसभा में, और nitish kumar 127 या 128 विधायकों के बहुमत के आंकड़े पर बैठे हुए हैं। 78 बीजेपी के, 45, 45 उनकी अपनी पार्टी के, और 4 जीतन राम मांझी के, और एक निर्दलीय सुमित सिंह। केवल 128 विधायकों के, यानी बहुमत के आंकड़े से 6 ज्यादा उस आंकड़े पर बैठे हुए हैं। और यदि कांग्रेस पार्टी में जो टूट की संभावना जताई जा रही है, यदि कांग्रेस के 13 या 14 लोग टूट कर आ भी जाते हैं तो भी आंकड़ा बहुत ऊपर नहीं जाता है। और जो व्यक्ति दूसरी पार्टी से आकर nitish kumar की पार्टी के विधायकों की संख्या को 45 से बढ़ा करके 59 तक ले जा सकता है, उस परिस्थिति में तो nitish kumar का विधायक दल किसी दिन यह भी सुनने में आ सकता है कि जो मौसम वैज्ञानिक आएंगे वो मौसम वैज्ञानिक फिर से भारतीय जनता पार्टी में स्विच कर जाएं, और भारतीय जनता पार्टी जीतन राम मांझी के 4 विधायकों के साथ 82 विधायकों पर पहुंची हुई है, वो कभी भी 122 पहुंच सकती है। महाराष्ट्र का खेल जिसने भी देखा है, 56 सदस्यीय शिवसेना के 40 विधायक चले गए, शरद पवार की पार्टी के भी तकरीबन 40 विधायक चले गए। तो ये 40 का आंकड़ा जहां दो तिहाई का आंकड़ा बनता है, जिस पार्टी के बीच 40 का आंकड़ा दो तिहाई का आंकड़ा बनता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि मौजूदा विधायक दल में दो तिहाई पूरा करने में दिक्कत हो रही हो तो दूसरी पार्टी के विधायकों को जदयू में शामिल करवाकर और उनके विधायकों की संख्या को फिर दो तिहाई के लायक बना दिया जाए और अगले एक डेढ़ महीने में दूसरा ऑपरेशन लोटस कर दिया जाए। यह संभावना बिहार में nitish kumar की पार्टी के साथ नजर आ रही है। तीसरी संभावना, तीसरी संभावना यह है कि nitish kumar जिस मामले को लेकर कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल से दूर हो रहे हैं, कि राष्ट्रीय जनता दल उनकी बिहार विधानसभा को भंग कर साइमल्टेनियस पोल यानी लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव कराने की उनकी इच्छा का सम्मान नहीं कर रही है या उनकी जिद का सम्मान करने की दिशा में आगे नहीं बढ़ रही है, तो ये गठबंधन छोड़ रहे हैं। तो भला भारतीय जनता पार्टी कौन सा nitish kumar के साथ खड़ी है, कौन सा बीजेपी nitish kumar के साथ खड़ी है इस बात के लिए कि nitish kumar आए, शपथ लें, वोट ऑन अकाउंट पास कराएं और उसके बाद विधानसभा भंग कर दें। अब तक ऐसी कोई खबर नहीं आई है कि भारतीय जनता पार्टी ने nitish kumar की बिहार विधानसभा भंग करने की इच्छा का सम्मान करने की दिशा में कोई भी बयान दिया हो, कोई भी संकेत दिया हो, आसार वो दिख भी नहीं रहे। तो भला nitish kumar अलायंस छोड़कर जा क्यों रहे हैं? क्या सिर्फ संजय झा और अशोक चौधरी की इच्छा का सम्मान करने के लिए जा रहे हैं? क्या संजय झा और अशोक चौधरी जनता दल यूनाइटेड के तारणहार हैं? क्या केसी त्यागी का राजनीतिक करियर जनता दल यूनाइटेड की प्राथमिकता है?
क्या विधान परिषद के सहारे राजनीति करने वाले लोगों के सहारे जनता दल यूनाइटेड चलेगा? विधान परिषद और राज्यसभा वालों का सम्मान होना चाहिए, कोई दो राय नहीं है, लेकिन सियासत जमीन पर होती है, सियासत उसूलों पर होती है। और जब जिस नेता का व्यक्तित्व उसूलों के आधार पर खड़ा हुआ हो, वो नेता उस उसूल से डिग करके उससे डिगता हुआ दिखाई दे और एक नए तरह की अवसरवादी राजनीति का शिकार बनता हुआ दिखाई दे, तो यकीन मानिए अवसरवाद जनता दल यूनाइटेड को खत्म कर सकता है। अवसरवाद जनता दल यूनाइटेड का चुनावी मर्सिया पड़ सकता है। और एक बार nitish kumar ने यह बात कही भी थी, सबके सामने कही थी, एक कार्यक्रम के दौरान कही थी, 2020 के विधानसभा चुनाव के बाद के दौर में कही थी कि कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारी पार्टी को खत्म करना चाहते हैं, हमारी पार्टी का अस्तित्व मिटाना चाहते हैं। तो जो अस्तित्व मिटाने वाले लोग हैं nitish kumar की पार्टी के, क्या उन्हीं के साथ आप जा रहे हैं? nitish kumar को तो खुलकर नाम बताना चाहिए कि कौन लोग हैं जो अस्तित्व मिटाने की बात कर रहे हैं। आज की तारीख में nitish kumar जिस कमजोर विकेट पर आए, उस कमजोर विकेट पर लाने वाले कोई और नहीं, भारतीय जनता पार्टी के लोग थे। nitish kumar की पार्टी से जो लोग छोड़कर गए, वो ज्यादातर लोग कहां गए? उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी छोड़ी, बीजेपी के बगलगीर हो गए। आरसीपी सिंह, जिनके ऊपर बहुत बड़ी तोहमत ललन सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लगाई थी और उसके बाद nitish kumar ने भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ा था, वो आरसीपी सिंह आज भारतीय जनता पार्टी में है। अरुणाचल प्रदेश में जनता दल यूनाइटेड के विधायक दल का सफाया करना, सात के सात विधायक जनता दल यूनाइटेड के बीजेपी में जाकर शामिल हो गए, क्या उसी बीजेपी के साथ nitish kumar जा रहे हैं? अरुणाचल के विधायकों को बीजेपी शामिल करा सकती है, पूर्वोत्तर के दूसरे राज्यों के nitish kumar की पार्टी के विधायकों को बीजेपी अपनी पार्टी में शामिल करा सकती है, तो क्या बिहार के विधायकों को नहीं करा सकती? आखिर वो कौन सी परिस्थितियां उत्पन्न हो गई? सबसे पहले nitish kumar को मीडिया के सामने आकर बताना चाहिए कि कौन सी परिस्थितियां उत्पन्न हो गई कि nitish kumar को उस दौर में जब विपक्ष मजबूती से आकार ले रहा था, उस दौर में विपक्षी गठबंधन का अघोषित अगुवा होने के बावजूद उस गठबंधन को टाटा बाय बाय करना पड़ रहा है। इसका जवाब सिर्फ और सिर्फ nitish kumar दे सकते हैं। और टाटा बाय बाय करने का नतीजा ये हो कि आप जिसके खिलाफ मोर्चाबंदी कर रहे थे उसी के साथ जाकर मिल जाए। तो ये तीसरी आशंका थी, तीसरी आशंका है ये। अब चौथी और सबसे खतरनाक जो nitish kumar और जनता दल यूनाइटेड के राजनीतिक जीवन के लिए साबित हो सकती है और भारतीय जनता पार्टी के मिजाज को देखते हुए कहने में कोई गुरेज नहीं है कि बीजेपी इस देश में ये सब काम कर सकती है, साम दाम दंड भेद। ये पटना है साहब, पटना। इसी पटना में जून 2022 में जेपी नड्डा भारतीय जनता पार्टी के उस वक्त के अध्यक्ष और आज के अध्यक्ष, उन्होंने पटना में जाकर यह बयान दिया था कि आने वाले समय में जनता दल यूनाइटेड का नाम भले ही नहीं लिया हो, लेकिन सीधे सीधे कहा था कि आने वाले वक्त में इस देश में क्षेत्रीय दलों का सफाया हो जाएगा। तो क्या जो क्षेत्रीय दलों का सफाया करने वाले हैं उनके साथ आप जा रहे हैं? और इस खतरनाक आशंका का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं कि एक तकनीकी पहलू इसके साथ ऐसा जुड़ा हुआ है जो भारतीय जनता पार्टी के मिजाज को देखते हुए आप इसकी आशंका से इनकार नहीं कर सकते। तकनीकी पहलू यह है कि मान लीजिए nitish kumar कल शपथ लेते हैं भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से, भारतीय जनता पार्टी समर्थन वापस लेकर सरकार नहीं गिराएगी मान लीजिए, क्योंकि समर्थन वापस लेकर यदि सरकार वो गिराएगी तो बिहार प्रेसिडेंट रूल की तरफ ना बढ़ जाए। अपमान का घूंट पीने के बावजूद, तमाम मतभेद के बाद अलग होने के बावजूद बीजेपी के हाथ में बिहार को जाने से प्रत्यक्ष या अपर, अप्रत्यक्ष रूप से, यानी राष्ट्रपति शासन लगाकर बीजेपी के हाथ में जाने से बिहार को बचाने के लिए राष्ट्रीय जनता दल सरकार का रेस्क्यू कर सकती है, nitish kumar की सरकार का। आज भी आप तेजस्वी यादव का बयान देखिए कि nitish kumar उनके सम्मानित नेता थे और हैं, लेकिन यदि कल्पना कीजिए कि यदि मनी बिल पर बीजेपी ने सपोर्ट विड्रॉ नहीं किया और बजट चूंकि मनी बिल होता है और मनी बिल पर कोई भी सरकार यदि धन विधेयक पर गिरती है तो मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना होता है। संसद में यदि मनी बिल गिर जाए तो प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना होगा, पूरी सरकार का इस्तीफा होगा। विधानसभा में यदि मनी बिल गिर जाए तो पूरी सरकार का इस्तीफा होगा। फिर आप अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे, अविश्वास मत हासिल करेंगे, कह भी नहीं सकते। और अगर मनी बिल पर बीजेपी ने nitish kumar का दामन छोड़ दिया, बिहार को राष्ट्रपति शासन की तरफ धकेल दिया, तब तो न राष्ट्रीय जनता दल सरकार बचा पाएगी, न ही राष्ट्रीय जनता दल सरकार बना पाएगी। और बिहार में अप्रत्यक्ष रूप से भारतीय जनता पार्टी का शासन राष्ट्रपति शासन के माध्यम से हो जाएगा। ये चौथी संभावना, मनी बिल पर बिहार फंस न जाए और nitish kumar को ट्रैप में लेकर के बिहार में जनता दल यूनाइटेड का अस्तित्व न समाप्त कर दिया जाए और जो एकमात्र हिंदी भाषी राज्य अब तक भाजपा के शासन से मुक्त रहा है, वहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने की बुनियाद न रख दी जाए, इसकी आशंका से कोई इनकार नहीं कर सकता। अब भी समय है नीतीश बाबू, अब भी वक्त है। भारतीय जनता पार्टी के मिजाज को देखिए, भारतीय जनता पार्टी के मन को देखिए और भारतीय जनता पार्टी के तौर तरीकों को देखिए। क्या किया भारतीय जनता पार्टी ने उद्धव ठाकरे की पार्टी के साथ, क्या किया शरद पवार की पार्टी के साथ, क्या किया भारतीय जनता पार्टी ने आपकी पार्टी के साथ अरुणाचल प्रदेश और पूर्वोत्तर के दूसरे छोटे राज्यों में, क्या किया भारतीय जनता पार्टी ने आपके जनता दल परिवार के पुराने सहयोगी और दोस्त एच डी कुमारस्वामी की पार्टी के पास, कि जो मुख्यमंत्री कुमारस्वामी हो सकते थे, आज भारतीय जनता पार्टी के लिए स्टेपनी की भूमिका निभाने के लिए है।
और आपकी ताकत ये रही है नीतीश बाबू कि आपके लिए दूसरे लोग स्टेपनी की भूमिका अब तक निभाते रहे हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या राष्ट्रीय जनता दल हो। तो ये परिस्थितियां ऐसी है कि जो चौथी आशंका है वो बेहद खतरनाक परिस्थिति की ओर ले जा रही है कि मनी बिल पर यदि भारतीय जनता पार्टी ने डिच किया उस बिहार में, जिस बिहार में तकरीबन पचास बावन साल पहले, पचपन साल पहले एक सरकार मनी बिल पर गिर चुकी है, उस बिहार में यदि ये सारी चीजें हुई, कोई नहीं कह सकता कि आने वाले वक्त में क्या होगा। राष्ट्रपति शासन की तरफ भारतीय जनता पार्टी बिहार को ले जाकर उसके बाद किसी ऑपरेशन लोटस के सहारे या उसके बाद नए सिरे से विधानसभा चुनाव कराकर सांप्रदायिकता के कलेवर में बिहार को रंग कर बिहार की सियासत को बाईपोलर बनाकर राजद बनाम बीजेपी बनाकर बिहार में बीजेपी अपना उल्लू सीधा कर सकती है। इस बात की समझ क्या अशोक चौधरी को है? इस बात की समझ क्या केसी त्यागी को है? इस बात की समझ क्या संजय झा को है? और यदि इन तीनों को नहीं है तो क्या इस बात की समझ nitish kumar को तो होनी चाहिए? उन्हें क्यों नहीं है? वक्त हिसाब मांगेगा। और आज की तारीख में यही कहा जा सकता है कि कम से कम ईश्वर nitish kumar को सद्बुद्धि दे दे, परिस्थितियां सद्बुद्धि दे दे और बिहार गलत हाथों में जाने से बच जाए। देखते हैं क्या होता है। राजनीतिज्ञों के निर्णय राजनीतिज्ञ लेते हैं, फायदा नुकसान वो देखते हैं, लेकिन हम पत्रकारों का विश्लेषण, राजनीतिक विश्लेषकों का विश्लेषण अक्सर परिस्थितियों, घटनाक्रमों, इन सब के आधार पर आधारित होता है। उधी, उसी आधार पर the news launcher की टीम ने जो पूरा का पूरा तमाम किंतु परंतु को देखते हुए जो चार पॉइंट्स तैयार किए, उन चार पॉइंट्स को मैंने आपके सामने रखने का काम किया है। नमस्कार।